हेलो एंड वेल्कम दोस्तों स्वागत है आपका टार्गेट फॉर आईको में कैसे हैं आप लोग देखे दोस्तों रेलेवे में चीफ लास एस्टेंट और वेलफेर इंस्पेक्टर के जो आप लोगों के पद वरे गए थे उसकी रिगार्डिंग इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक्जाम डेट को लेकर और साथ में इस तर्डेजी कि कब तक एक्जाम हो जाएगा और क्या कट ओफ इसकी जाने वाली है इसके साथ साथ और तमाम सारी बाते हम करने वाले हैं ठीक है वीडियो स्टार्ट करने से बहले प्लीज आप लोग चीफ लासिस्टेंट कि या वेलफेर इस्पेक्टर की चीफ लाउफिसर की तियारी कर रहे तो प्लीज चाह सब्सक्राइब कर ले साथ में बैल आइकन जुरू पैस कर ले ताकि आप तक नोटिफिकेशन और बैल आइकन नोटिफिकेशन आप लोगों तक पोस्त रहे ठीक है तो दोस्तों सबसे लोगों ने फर्म फिल कर दिया है अब इनके एक्जाम की बात बताने कि एक्जाम अभी कोई ओफिसियल नोटिफिकेशन तो नहीं आया लेकिन संभवत है जुलाई में एक्जाम आप लोगों का हो जाएगा ठीक है जुलाई में एक्जाम होने के पूरे-पूरे 100% चांस है तो RRB इनने पहले एक एक नोर्मल नोटिफिकेशन जारी किया था कि जितने भी ये RRB के एक्जाम होने हैं ये सारे जुलाई में होने हैं तो आप अपने एक्जाम के तयारी बिर्कुल अच्छे से करते रहिएगा अभी ये ना सोचे कि एक्जाम डेट नहीं है तो जुल बर्मेर्स से बार आउं अजमिर्थ के आसपास ही होगा इलावास से बारा तो इलावाद के आसपास ही होगो ये एक्जाम हसे इसके साथ इनल में और पर आप सिर्फ स्मन्दित हमारा पर ग्रुप चल रहा है हमारे जनरल सेंस पटेंगे और हमारा जो इस्टाटिक जी के आएगा वो सारा हम लोग ही कबर कराएंगे हमारे पेट गुरूप से तो आप जो भी पेट गुरूप जोइन करना चाहते हैं रेलवे चीफ रासिस्टेंड के लिए और वेलफेर इस्पेक्टर के लिए जो कोमन लोगों के तैयारी हो जाएगे और इसके साथ साथ आप लोगों के लिए काफी रिलिवेंट और महत्पून होगा पिछले हमारे सारे पेट ग्रूप अच्छे वरकिंग कर रहे हैं और अच्छा रिजल्ट हम लोगों कर रहा है आप लोग जानते अच्छी तरीके से तो यह बता चुका हूँ इसके पूरी डिटेल और डिस्क्रिप्शन में मैं दे दे रहा हूँ वहां से पढ़के आप लोग समझ सकते हैं थैंक यू